में जब दिया लगाओ और मंदिर में जब दीप प्रजुलित करो उस समय पर जब मंदिर में दीप लगाएं और मंदिर में जब दिया प्रजुलित करें अगर गोल बाती है तो वो तो दिये के बीच में होगी फूल बाती है तो वो दिये के बीच में होगी और मानलो अगर लंबी बाती लेकर गए हो लंबी बाती को लेकर पहुचे हो तो अगर दीप लगा रहे हो कामना रखकर लगा रहे हो कि मेरी ये कामना है तो वो दीप का बाती का मुख अपनी ओर रखना पर कोई कामना नहीं हम भगवान को केवल इसलिए रिजा रहे हैं कि मे लेनात मेरा भंडार भरे और मेरे घर में सुक सम्रद्धी दे तो दीप की बाती का मुख भगवान की ओर होना चाहिए कि हमने तेरे भरोसे पर चोड़ दिया अब हम किसी से नहीं पूचेंगे कि हमें क्या करना है यह दीप की बाती का मुख यो आपकी और अर्थात मेरा जो जीवन है मेरा जो सम्कून परिवार है और जो कुटुम्ब है मेरा जो कविला है में जिस घर में निवास करती हूं मैं जिस गर में रहता हूं उस घर का संपूर्ण कारवार सब तुमारे भरोसे पर है तो बाती का मुख कहा हो गया भगवान की और हो गया भाती पर जाधा तर लोग दिया जो लगाते हैं न वह अपनी और भाती करके ही लगाते मतलब इनकी कामना चलती ही ठेटी रहती जहाँस कोछच कामना है इंकी जागरु प्रहती है निश्यम्षी सब्सक्राइब इस तो अपना समपोनी परिवार समपोन अपने परिवार का दुकाना द्थ धन्दा रहो वेवसाय हो चाहे आप जितना भी कारे कर रहे हो फेक्टनिया चला रहे हो वो सब अपने भगवान के भरोसे पर दे दिया भगवान की और दे दिया तो इसका मतलब यह नहीं है कि बाती का मुख भगवान की और हो तो तुम भगवान के बिल्कुल करीब में बाती का पड़े चोट लग जाए ऐसा भी नहीं जब भी दिया लगता है आप बहुत ध्यान देना मारज अगर भगवान जिस इस्थान पर बेटे हुए हैं अगर दिया हमको रखना है भगवान जहां विराजमान है दीप जब भी रखा जाता है भगवान के सामने तो अपन जहां वि विता की दूरी तो होना ही चाहिए जिससे भगवान को भी चोटना लगे भगवान को भी घातना लगे तुलसी महराणी को जो दिया लगाया जाता है वो तुलसा महराणी से दूर लगाना चाहिए तुलसी के क्यारे में दीप लगाने का प्रमाण नहीं है कि तुम तुलसी के क्यारे के अंदर दिया लगा पहले तो इसा नियम था कि तुलसी का जो क्यारा बनता था उसमें नीचे अलग से दिया रखने की जगा बनती दी तो उसमें दिया रख दिया जाता था आज के जमाने में इतनी जगाई ही नहीं की वह में रखो तो लोग वो कुंडा में धर्किया जाए अब कुंडी में रख किया है मालूम पड़े तुलसी महरानी का पत्ता मुर्जा जाता है तुलसा महरानी भी ऐसी मुर्चित हो जाती है तुलसा महरानी भी चारू तरफ से वो दिये की लो से जल जाती है ऐसा दीप लगाने का कोई फायदा नहीं ऐसे दीप की कोई महत्वता नहीं किसी को कश्ट दे कर किसी को परिशान करकर देवता हूँ आपको आपको किसी को कश्ट दे कर किसी को परिशान करकर अगर भजन कर रहे हो तो उसका कोई सुख नहीं है उसका कोई आनंद नहीं है किसी को भी कष्ट देकर अगर YOU can derive your ल乾би बी करा दान भी करा diferenale कि शाम को चार वजे से देज कर सवाध्य के बीच में संकर और पारवती के ब्रहण कर रेता है मेरे डेव दिद्य महादेव माताफ पारवती के ब्रहण कर समय बगवान संकर पारवती गुमने को निकल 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 इसलिए हमारा फनातन धर्म करता है शाम के समय पर माताओं को जाड़ों नहीं लगाना चाहिए शाम के समय पर माताओं को चूड़ी विच्छिया नहीं बदनना चाहिए उसका कारण क्या है क्योंकि पारवती जी ने भगवान बोलेनाची से कहा था कि तुम मुझे रोज साम के समय प्रदोस काल में ब्रहमन के लिए लेकर जाते हो मेरे लिए आध्या क्या है संकर भगवान में का सुनो पारवती मंदिर के अंदर नंदी रहता है जाने वाला यात्री, जब मंदिर में मेरा दर्शन करने आता है, तो नंदी के कानों में टर कर जाता है, कि शिव जी को मेरे या लेकर आना, मैं नंदी के अनुसार, उनके घर जाता हूँ, मेरा काम है, उनका कल्यान करना, और तेरा काम है, उनके घर की नारी को अखंड सुभा देवती होने का बढ़ में तो देदूंगी पर उस समय पर माता है चूड़ी बदल रही होगी रहा तो चूड़ी निकाल रही होगी तुम्हें बढ़ कैसे दे सकती हूं मांग भर रही होगी तुम्हें बढ़ कैसे दे सकती हूं उस समय पर जाड़ू लग रही होगी तो में लच्वीज महां कैसे भेश सकती हूं आप बताओं तो संकर वगवान में कहा प्रदोष का समय एक एसा समय होता है शाम का समय होता है जिस समय पर केवल शंकर और पारवती की अधाधना का समय होता हुआ हम तो कई लोगों से कहते हैं अगर आपके यहां संपदा नहीं आ रही ह बहुत मेहनद कर रहे हो धल नहीं मिल रहा कहीं नोकरी कहीं सर्विस या कहीं वेपार या वेसाएं में कहीं तकलीफ आ रही है हम सब से करते हैं शाम का समय पकड़ लो संकर जी के मंदर में दिया लगाना परारा रहा है श्युम मंदर में अगर दिया नहीं लगा रहा है तो संकर जी के मंदर में दिया नहीं लगा रहा तो संकर जी के मंदर के बाहर चोखट पर दिया लगा इतना भी नहीं कर सकते तो अपने घर के बाहर अपने द्वार पर दिया लगा तो पर संकर जी के नाम का श्री शिवाए नमस पुप्यम बोलकर संकर भगवान को याद करकर तो तुम को याद के उसका सुमर्ण करकर लच्छनी होचा नारैन होचा राम होचा कृष्ण हो इस समझ करकर साम के समय पहार दिया लगा दो तरबाची के पास लगा दो उसका जरूर आएगा तो उसका बिल कम जरूर होगा और वो कुछ दे कर जरूर जाए नियम तो बनाओ उसकी चोखट बढ़ जाते रखता है नहीं प्रस्कति महाराजी ने कहा कि शाम का समय जो प्रदोश का समय होता है उस समय पर इंद्र देओ तुम संकर जी की अराधना करो शिफ अराधना से संकर जी जो मार्द प्रस्कत करेंगे शिफ अराधना से जो संकर जी कहेंगे वो तुम करना है ओओ अरादनकरी बाबा बोले ना जी अरादनकरी बाबा बोले ना जी मालूम नहीं था इंद्र देओं को अरास्तपी महराज ने प्रदोष की महत्वता समझाई तो प्रदोष का समय जानकर संकरजी पर साथ बेलपत्र प्रदोष के दिन इंद्र ने समर्थ की तरदी बिना सोथे कितनी बेलपत्र साथ प्रदोश का बरत करो चाय ना करो मन्दिर में चड़ी होई बेलपत्र को उठालो बेलपत्र का ब्रह्म कमल बनालो ब्रह्म कमल का मतलब होता है डंडी बीच में रहे आसपस पत्र में आए साथ पत्री का ब्रह्म कमल बनाकर जैसे यह पत्री आए एक जैसी रख्षी होई है तो इसको फैला जाए साथ पत्री को आपस में फैलाकर ब्रह्म कमल बनाए प्रदोश का बरत करें ना करें पत्ती लेकर आओगे तो ही संकर्जी को चड़ा उड़ाओगा शिव जी पे सिद चड़ी रूए उठाकर धोकर प्रम कमल बनाकर पावास्ति बिने करकर हेव्यों आज मैं इस काम के लिए जा रहा हूं बाबा मेरा येकार है बोलकर श्री श्रिवाय नमस्तु भिरम बोलकर श चिन भरके प्रदोश वरत का तल बाबा एक बिलपत्री समर्खित करने पर प्रदान कर देता है शिव प्रदोश वरत कर रहे हो उससे बढ़कर कोई परसनता नहीं पर नहीं कर रहे तो प्रदोश के दिन या बारो महीने शिवरात्री आतिये स्रीश वाय नमस्तुबं हर हर महादेब कैसे आज सबी लोग आशा करती हूं आप सबी बहुत अच्छे होंगे देखे जो भी मेरे चैनल पर पहली वाही बहन पहली वार आए हैं वह मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें मेरे वीडियो कैसी लगती हैं कमेंड में हर महादेब लिखना ना भूलें देखिए आज को उपाय बहुत ही अच्छा उपाय बताया है प्रदोस काल में अगर आप एक दीप अपने दर्वाजे पर लगाते हैं तो धन का आप क्या भंढर भर जाएगा लच्मी का आगमन होग कहते हैं प्रदोस काल में सिर्फ पारवती ब्रमड के लिए निकलते हैं तो नंदी के कान में जाकर अगर आप मंदिर जाते हैं तो उनके कान में अवश्य कह के आएं कि ब्रमड के लिए आप सिर्फ जी और पारवती को लेकर आते हैं प्रदोस काल में साम की डायम तो हमारे या अवश्य लेके आएं तो ऐसे कान में के आना है नंदी के कान में और आपको आना है घर साम को आपको एक दीप लगाना है साम को अपने दरवाजी के पास लंबी वाती का लगाना है घी का और आपको प्रचलित करते समय यही बोलना है के हे नंदी बाबा आप सिप जी पार प्रतिवी प्रमण के लिए आते हैं तो इसलिए आपको दरवाजे पर एक घीका दीपक अवश्य ही लगाना चाहिए इससे आपके धन में बरकत होगी आपके धन समबदा खोब बढ़ेगी कोई भी कस्ट बीमारी नहीं रहेंगी आपके धन समबदा की जो भी कमी है वो कमी प देदे हैं कि अगर आप यह सब परेशानिया हैं तो आप एक उपाई अवश्य करने पर दूसकाल में एक बच्पक अवश्य लगाएं देखिए अगर आप मंदिर नहीं जा सकते या आप शिवालनें नहीं जा सकते बेल पत्र के पेड़ के पास ऑश्य करने तो एक अपने जरूर लगा कर आए इससे आपके जो भी धन्गी कमी है वो पूरी हो जाएगी जो भी आपके कस्थ है वो समाप्त हो जाएगा आपकी जो भी मनो कामना है वो पूर्ण अवस्य हो जाएगी परदीप इसना जी ने अपनी कथा में ये भी बताया है उनका ही उपाय सुनकर मैं को बताने का प्रयास कर रही हूं जो भी वैक दीप दो स्काल में साम की टाइम मंदर जाकर एक दीप लगाए जो भी अपनी कामना है कामना को जानकर आपको रखकर अगर दीप लगानी है तो वो लंबी बाती का दीप लगाते वक्त उसका मुख अपनी तरफ करकर ही लगाए अगर कोई कामना नहीं है वैसे ही आप सिब जी को रिजा रहे हैं, आप किया धन संपदा हमेशा रहें, आप किया सुक्सांती बनी रहें, तो आप उस दीप का मुख सिब जी की तरफ कर दें, अगर आपकी कोई कामना है, तो उस दीप का मुख अपनी तरफ लगाएं, लंबी देखेड़ से ने वीडेखेछ है